Hello friends, welcome to Geeta's tips. गर्मी का मौसम है और इस मौसम में अक्सर ठंडा गर्म होने की वजह से सर्दी जुकाम हो ही जाता है। तेज़ गर्मी लगती है तो हम कूलर या एसी चला लेते हैं और रूम से बाहर निकलते ही फिर गर्म एटमॉस्फेयर में आ जाते हैं। सादे पानी से प्यास नहीं बुझती तो ठंडा पानी पी लेते हैं। मन नहीं मानता तो कुल्फ़ी या आइसक्रीम भी खा लेते हैं। इन्हीं सब कारणों से भरी गर्मी में भी सर्दी जुकाम हो जाता है। पर आजकल जो कोरोना महामारी चल रही है तो समझ नहीं आता कि ये नॉर्मल सर्दी जुकाम है या फिर कोरोना है। तो आज हम एक ऐसा उपाय लेकर आए हैं जिसको अपनाने से सर्दी जुकाम होगा ही नहीं। ये बहुत ही पुराना दादी नानी के ज़माने का नुस्खा है, जिसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं हैं। तो वीडियो देखने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाने के बाद ऑल बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। तो आजकल हम सभी इसी प्रयास में रहते हैं कि हम और हमारे घर वाले सर्दी जुकाम से बचे रहें। सर्दी जुकाम से बचे रहेंगे तो काफ़ी हद तक कोरोना से भी बचे रहेंगे। तो जो नुस्खा मैं लेकर आई हूँ उसके लिए हमने ये गुड़ लिया है। वैसे तो आप कोई भी गुड़ ले सकते हैं, पर यदि पुराना गुड़ मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये गुड़ काफ़ी हार्ड है, इसलिए हम इसे क्रश कर लेते हैं। यदि सॉफ्ट गुड़ हो तो उसे आप ऐसे ही हाथ से भी फोड़ सकते हैं। गुड़ की तासीर गर्म होती है, इसलिए सर्दी जुकाम में ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। इसीलिए जब जाड़े का मौसम आता है तो मार्केट में गुड़ से बनी हुई बहुत सारी चीज़ें मिलने लगती हैं, जैसे कि लड्डू, चिक्की, पट्टी आदि। तो ये हमने इसे क्रश कर लिया है। चम्मच से नापें तो ये लगभग टू टेबल स्पून के करीब है। अब जो दूसरी चीज़ हमने ली है वो है एक चौथाई छोटा चम्मच जिंजर पाउडर, जिसे सौंठ भी कहा जाता है। इसे गुड़ में अच्छे से मिला लेते हैं। अक्सर जाड़े में लड्डू वगैरह बनाने में हम इसका यूज़ करते हैं। जब कभी घर में अदरक नहीं होती या ख़त्म हो जाती है तो हम चाय में भी इसका यूज़ कर लेते हैं। सूखी हुई अदरक को पीसकर इसे बनाया जाता है। तो सर्दी जुकाम में अदरक कितनी ज़्यादा फ़ायदा करती है ये तो सभी जानते हैं। अदरक हमारी ह्यूमन बॉडी के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। तो ये हमने इसे बांध लिया है। अब इसके दो लड्डू बना लेंगे।
तो ये हमारा सर्दी जुकाम से बचने का नुस्खा रेडी हो गया। अब इसे खाना कैसे है ये बताती हूँ। बड़े लोगों के लिए ये एक लड्डू सुबह और एक लड्डू रात में सोने से पहले खाना काफ़ी होगा। इसे आप रेगुलर बेसिस पर डेली खा सकते हैं। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते। इसकी तासीर गर्म होती है। तो यदि किसी को लगे कि इसे खाने से प्यास ज़्यादा लग रही है तो वो इसे खाने के बाद एक कप गर्म दूध भी पी सकते हैं। पर इसे खाने के बाद ठंडा पानी ना पिएं। इसे छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं। बस इसकी मात्रा आधी कर दें। ये हमने इसकी चार गोलियाँ बना ली हैं। ये एक छोटी गोली सुबह और एक छोटी गोली रात में सोने से पहले। इसमें डाली गई दोनों चीज़ें आयुर्वेदिक हैं तो ये नुकसान भी नहीं करती और मीठी होने के कारण बच्चे भी इन्हें खा लेते हैं। और सबसे अच्छी बात, इन्हें आप इकट्ठा बनाकर भी रख सकते हैं, ये ख़राब भी नहीं होती। तो सर्दी जुकाम से बचने का ये बहुत ही कारगर नुस्खा है। यदि आप इसे करते हैं तो आप सर्दी जुकाम और गले में खराश आदि से बचे रह सकते हैं। और यदि आपको सर्दी जुकाम हो गया है, गले में कफ या बलगम है, तो भी आप इसे ले सकते हैं। तो नुस्खा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.